तो ये जर्नी चलती रहती है क्योंकि वो कभी लर्न नहीं करना चाह रहे हैं। कैसे लर्न कर रहे हैं तो कभी ये यूट्यूब चैनल पे जाके, कभी किसी सेमिनार में चले गए जो सेमिनार है कि how to make money from share market, मैं भी लिख देता इसको, how to make millions from share market. And believe me, मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगा, नहीं तो मैं भी उसी कैटेगरी में फॉल कर जाऊँगा, लेकिन हाँ ये कोर्स करने के बाद एक्चुअली में आपको समझ में आएगा कि आप क्या सीखने वाले हो। छोड़ो, तो ये, ये इस कोर्स को कर लेते हैं। कभी किसी सेमिनार में गए जहाँ पे टेक्निकल एनालिसिस के ऊपर सेमिनार है, आप मेरे को समझ-, समझाइए कि अगर मैं, मेरा बच्चा अभी पाँच साल का है, फाइव ईयर ओल्ड, मैं उसको एक बोलता हूँ कि बेटा तू फिफ्थ क्लास कर ले, फिर एक साल तू जा टेंथ का कर ले, फिर अरे कुछ मिस हो गया इसमें तो मुझे उसने, अ, टेबल्स तो याद ही नहीं की वन से लेके टेंथ तक की, तो ठीक है वापस जाओ फर्स्ट क्लास में जाओ टेबल्स पढ़ लो, चलो टेबल्स पढ़ ली, अब ट्वेल्थ में जाओ प्रॉपर जाके मैथ्स सीखो वहाँ पे, वो भी कर लिया। इस तरीके से अगर मैं पढ़ाई कराऊंगा अपने बच्चे को, क्या आपको लगता है कि वो सक्सेस कभी लाइफ में पाएगा या उसको कभी सक्सेस मिलेगा? नहीं मिलेगा यार। किसको मिल सकता है अगर ऐसे जंप कर करके या शफल कर करके या ऊपर नीचे ऊपर नीचे, यही हो रहा है आज की डेट में। इस फाइनेंशियल मार्केट में इतनी बदनाम क्यों हो रही है, क्यों लोग इतने डरे हुए हैं, क्यों लोग घबराते हैं पैसा लगाने से, क्यों? क्योंकि रिजल्ट ये है, कभी ये पढ़ा, कभी वो पढ़ा, कभी वो नहीं पढ़ा, कभी ये छोड़ दिया। एक ऐसा कुछ प्लेटफॉर्म नहीं है जहाँ पे आपको सीक्वेंस से चीज़ें समझ में आए। और अगर आपका ब्रेन को आप इधर उधर इधर उधर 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 भेजते रहोगे ना, पहले सेकंड क्लास में, फिर फिफ्थ क्लास में, फिर एट्थ क्लास में, फिर वापस सेकंड क्लास में, फिर टेंथ क्लास में, फिर ट्वेल्थ क्लास में, फिर जाओ ग्रेजुएशन भी कर लो, एमबीए भी कर लो, तो आप बेस्ट नहीं हो सकते हो। बेस्ट क्या है? न्यूटन जैसे थे। न्यूटन ने कितनी बार एक्सपेरिमेंट किया और फेल हुए, इतनी बार उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया और फेल हुए, उसके बाद जाके वो रिजल्ट मिला। इसके, इसके बाद हम लोग उनको जानते हैं जो आज वो हैं, क्योंकि अब उन्होंने प्रयास करना, उन्होंने प्रैक्टिस करना, एक सीक्वेंस के तरीके से उन्होंने पहले पढ़ाई की होगी, फिर एक एक्सपेरिमेंट पे काम किया, फिर दूसरे दिन भी वही काम किया, फिर तीसरे दिन भी वही काम किया, फिर चौथे दिन भी किया, एक साल हो गए, दो साल हो गए, तीन साल हो गए। उसके बाद लोगों को भी समझ में आना शुरू हुआ कि कुछ तो बंदा ये कर रहा है लॉजिकल, ऐसे टाइम वेस्ट नहीं कर रहा, कुछ लॉजिकल कर रहा है ये। फिर उनको लोग अप्रिशिएट करना शुरू किया और वो आज की डेट में जो हैं वो हैं, ठीक है। जो उन्होंने ग्रेविटी का एक्सपेरिमेंट या बहुत सारे न्यूटन लॉज हैं, वो सब जो उन्होंने किए, वो सब हम उनको उसके लिए जानते हैं, लेकिन उसके पीछे जो उन्होंने डिसिप्लिन, जो उनकी साइकोलॉजी, जो उनका मैनेजमेंट रहा अपने ऊपर या अपनी चीज़ों को लेके, अमेजिंग था वो। वो चीज़ों पे ध्यान देना चाहिए अपने। ऑक्सफोर्ड में अगर पढ़ने जाओगे तो उस लेवल पे पढ़ाई होती है, अगर आप कैम्ब्रिज में जाओगे तो उस लेवल की, आईआईएम में पढ़ते हो तो उस लेवल की पढ़ाई है।
क्यों आईआईएम में पढ़ने के बाद लोग इतने सारे लोग एंटरप्रेन्योर बनते हैं, या क्यों अच्छे कॉलेज से पढ़ने के बाद लोग अपना बिजनेस शुरू करते हैं? क्यों? क्योंकि उनको एक रियलिटी चेक हो जाता है। क्योंकि चीज़ें जब तक आप खुद करोगे नहीं, जब तक आप सही तरीके से सीख के नहीं करोगे, तब तक आप अच्छे नहीं बन सकते हो, तब तक आप परफेक्ट नहीं हो सकते हो। कोई बॉर्न परफेक्ट है तो उसको आप थोड़ा सा ब्रश अप कर दोगे तो वो बंदा तो अच्छा है ही है, वो निकल जाएगा। बट ऑन एन एवरेज लोगों को एक प्रॉपर गाइडेंस की ज़रूरत पड़ती है, जो कि मिक्स होना चाहिए, एक proper study plus practical experience plus जो आपको भी प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस करना सिखाए, ठीक है। फिर है शेयर मार्केट, जैसे मैंने बोला कि हम लोग कंपेयर करेंगे बाकी एसेट क्लास, गोल्ड हो गया आपका, रियल एस्टेट हो गया, आपकी एफडी हो गई, उन सबको अगर हम कंपेयर करें वर्सेस शेयर मार्केट तो क्या रिटर्न आता, ये आएगा। पिछले सपोज करिए 30-35 साल में क्या रहा, और उसके अकॉर्डिंग देखिए हम लोग क्या करते हैं, पीछे का डेटा को एक तरीके से एनालाइज करते हैं और बिलीव करिए हिस्ट्री रिपीट करती है अपने आप को हर जगह पे। आपकी लाइफ में भी देखोगे, अगर आप अपनी गलतियों से नहीं सीख रहे हो तो दोबारा वो गलतियां आप करोगे लाइफ में। इसलिए हिस्ट्री रिपीट करती है। तो पिछले 30 साल में जो चीज़ें हुई हैं उसको एक आधार मानते हुए हम बोलते हैं कि हम उस तरीके से डायरेक्शन में काम करेंगे ताकि आने वाले 30 साल का फ़ायदा हम उठा सकें। जो हम लोग हैं, आप लोग तो और यंग हो, तो उस तरीके से आप भी उसका फ़ायदा उठा पाओ। तो इस कोर्स में ये रहेगा कि आप तरीके से सीखोगे और आने वाले 20-30 साल में अगर आपने एक जिस तरीके से मैं यहाँ पर समझाने वाला हूँ उस तरीके से आपने अगर वो सीक्वेंस वाइज और डिसिप्लिन, जैसे 6 बजे उठने वाली बात है वो मैं करवाऊंगा, I will make sure कि आप वो 6 बजे उठो। जितने लोग उठना चाहेंगे वो एक्सेल करेंगे लाइफ में दोस्त। इसका मतलब ये नहीं कि मैं 6 बजे उठने को बोलूँगा आपको, इसका मतलब ये मैं कुछ चीज़ें यहाँ पे बोलूँगा इस कोर्स में करने के लिए एक महीने तक आपको ये कोर्स कंप्लीट कर लोगे, उसके बाद एक महीने की एक प्रैक्टिस चलेगी जिसका एक लाइव सेशन लेता रहूँगा मैं। उस लाइव सेशन में हम लोग यही चीज़ समझेंगे कि आप उन चीज़ों को जो मैंने बताऊंगा इस कोर्स में उसको अगर फॉलो कर रहे हो, अपने डे टू डे लाइफ में लेके आ रहे हो एक महीने केवल, तो आपकी लाइफ स्टाइल में वो चीज़ आ चुकी है। जैसे अगर एक महीने कोई बंदा सपोज करिए सिगरेट पीना बहुत बुरी चीज़ है, हमें सबको पता है, लेकिन अगर कोई बंदा एक महीने तक सिगरेट नहीं पी रहा है, छोड़ने की कोशिश कर रहा है, पहले दिन उसने स्टार्ट किया, उसने 10 सिगरेट पीता था, उसने 9 कर दी, 8 कर दी, फिर 5 दिन के बाद उसने केवल एक सिगरेट की, 10 दिन बाद से वो 0 कर दिया और अगले 20 दिन तक बचे हुए उसने 0 ही रखा। तो ये मान के चलिए अब उसकी प्रोबेबिलिटी है, अब उसकी प्रोबेबिलिटी 90% है कि वो दोबारा सिगरेट की तरफ नहीं जाएगा अगर उसके, उसने अपने डिसिप्लिन में ये चीज़ लेके आई तो, ठीक है। तो आपको इस कोर्स में जिसमें एक प्रॉपर तरीके से, प्रॉपर तरीके से एक चीज़ों को फॉलो करोगे, अगर आप डिसिप्लिन फॉलो कर रहे हो जो मैं बताऊंगा। फिर understanding the Indian and global exchanges, अब कोई गेम खेलने जा रहे हो आप या कोई पढ़ाई करने जा रहे हो, उसके बारे में समझोगे ना कि कौन है उसके मेन प्लेयर्स, कौन है, एक्सचेंजेस क्या है। कोई गेम को खेलने से पहले अगर आप क्रिकेट खेलते हो और क्रिकेट खेलने से पहले आपको यही नहीं पता कि रूल्स क्या हैं उसके, हम 50 ओवर का मैच खेल रहे हैं या टी ट्वेंटी खेल रहे हैं या टेस्ट मैच खेल रहे हैं, आपको वही नहीं पता, तो, तो फिर यूट्यूब वाले जो यूट्यूबर हैं उनकी वीडियो आप देख सकते हो। चलिए एनीवेज, फिर जब हम समझ गए कि एक्सचेंजेस क्या है, फिर हम समझेंगे ब्रोकर डीमैट अकाउंट कैसे खोलते हैं, क्या-क्या रिक्वायरमेंट होती है, ब्रोकर को कैसे सिलेक्ट करें, ठीक है, ये सब चीज़ों के बारे में समझेंगे। Share Market में अभी तक हमें लगता है कि केवल शेयर ट्रेड होता है, भाई Share Market नाम ही है तो केवल शेयर ही ट्रेड होता होगा, नहीं, और भी एसेट क्लासेस हैं और भी इंस्ट्रूमेंट्स हैं जो कि यहाँ पे ट्रेड होते हैं, जिनसे हम बहुत बड़ा फ़ायदा कमा सकते हैं। जैसे म्यूचुअल फंड आप खरीदते हो, एक म्यूचुअल फंड वाला क्या करता है, थोड़े से पैसे यहाँ पे, थोड़े से पैसे उस अच्छे शेयर में, थोड़े से पैसे बॉन्ड्स में, सब मिला जुला के आपके पैसे को इन्वेस्ट कर रहा है। दिमाग से, ठंडे दिमाग को इस्तेमाल करते हो, अपने एक्सपीरियंस को इस्तेमाल करते हो। आपको मैं वही बनाना चाह रहा हूँ, आपको मैं सिखाना चाह रहा हूँ कि आप एक जैसे म्यूचुअल फंड कंपनी का फंड मैनेजर जैसा काम करता है, इस कोर्स को करने के बाद आप वैसे वर्क करो। ये मेरा इस कोर्स में पूरा पूरा ये मेरा कोशिश रहेगी, ये मेरी कोशिश रहेगी, ये मेरी प्रयास रहेगा पूरा, ये मेरा एफर्ट रहेगा कि आप उस तरीके से सीखो चीज़ों को, ठीक है। तो क्या क्या चीज़ ट्रेड होती है वो हम समझेंगे। बैलेंस पोर्टफोलियो, बहुत हल्का वर्ड लग रहा है, दो ही इसमें ख़त्म हो गया, बैलेंस और पोर्टफोलियो। जिन 95% लोगों की हमने बात की अभी, वो ये चीज़ नहीं कर पा रहे। बैलेंस पोर्टफोलियो बना के इन्वेस्ट करना, या तो वो अपने पैसे को 100% डे ट्रेडिंग के अंदर इन्वेस्ट कर रहे हैं, या 100% पैसे को शेयर में इन्वेस्ट कर रहे हैं, वो भी एक शेयर में। अगर ये एक कंपनी डूबी तो उनका 100% पैसा गया, फिर वो बोलेंगे Share Market तो सट्टा बाजार है, मैंने तो, आपके पेरेंट्स भी बोलेंगे, सब लोग अगर ये पैसा डूबता है इस तरीके से इन्वेस्टमेंट करके, तो हर लोग तो पहले से ही बोल ही रहे हैं यार कि ये मार्केट ख़राब है, आप इसमें इन्वेस्ट मत करो, तो उनका पॉइंट तो आप प्रूफ कर रहे हो। तो बैलेंस पोर्टफोलियो मतलब कि इसमें पोर्टफोलियो में आप क्या-क्या चीज़ें खरीदो, कितना अमाउंट ऑफ शेयर होना चाहिए, कितना बॉन्ड्स होना चाहिए, बॉन्ड्स क्या होता है, ईटीएफ क्या होता है, एक्सचेंज ट्रेड फंड्स, कितना रियल एस्टेट होना चाहिए, क्या आपके पास 20 लाख रुपए है और आप 80 लाख का लोन लेके मकान खरीद रहे हो, वो अच्छी चीज़ है, वो भी हम समझेंगे। तो ऐसी क्या चीज़ें खरीदो जो कि एसेट है आपकी। देखिए दो चीज़ें होती हैं, एसेट और लायबिलिटी, एसेट और लायबिलिटी। आप एसेट को बाय करते चलो। एसेट क्या करता है आपके लिए? एसेट जो होता है वो आपको और एसेट देता है। एसेट ब्रिंग्स मोर एसेट, फिर ये प्लस होता जाएगा आपका। लायबिलिटी आपके एसेट को खाली कर रही है। आपने जितनी लायबिलिटी वाली कार खरीद ली, उसका क्या है, डेप्रिशिएट होता है प्राइस। कार खरीदो, लेकिन तब खरीदो जब आपका एक एसेट क्लास बिल्ड हो जाए। ये एसेट, जैसे आपने मान लीजिए एक शेयर खरीदा, शेयर आपने खरीदा एक लाख रुपए का, एक लाख से बढ़ के वो पाँच लाख का हो गया, अब आपके पास चार लाख रुपए है। फिर वो चार लाख रुपए आपने और चार कंपनी में लगाया, फिर ये चार लाख बढ़ के बीस लाख हो गया। उस बीस लाख में से आप थोड़ा सा चाहो तो इन्वेस्ट कर सकते हो, थोड़ा सा अपने लग्जरी में इन्वेस्ट कर सकते हो यहाँ पे, क्योंकि आपके पास दस लाख रुपए निकाल लिया फिर भी दस लाख बचा हुआ है और बनाने के लिए पैसा यहाँ सब में लगाने के लिए। एसेट में आपका गोल्ड आ गया, आपका रियल एस्टेट आ गया, आपके बॉन्ड्स आ गए, आपके शेयर्स आ गए, आपका प्रॉपर्टी जो कि लैंड है जिसका एप्रिसिएशन बहुत तेज़ी से होता है, जिस पे आप लोन नहीं ले रहे हो, कम से कम लोन ले रहे हो, ठीक है। तो वो सब चीज़ें अगर आप ऐड करते जाओगे अपने पोर्टफोलियो में, मैं ये नहीं बोलूँगा मिलेनियर बनोगे, करोड़पति बनोगे, लखपति बनोगे, क्या बनोगे मुझे नहीं पता, लेकिन आप अपने पैसे को सही तरीके से इस्तेमाल करना सीख जाओगे, फिर आप कुछ भी बन सकते हो। छोटी चीज़ क्यों बात करनी है यार, बड़ा ही सोचो। हम लोग ये करोड़पति वाली बात ही नहीं करेंगे, हम उससे ऊपर ही बात करेंगे, लेकिन कैसे उस चीज़ को अचीव करना है। देखिए, आप सपोज करिए मुंबई से दिल्ली जाना है, मुंबई से दिल्ली पहुंचना है आपको, आपको पहली चीज़ तो ये डिसाइड करनी है कैसे पहुंचना है, फिर डिसाइड करनी है कितना टाइम है आपके पास, फिर डिसाइड करनी है आप कितना पैसा खर्च करते हो उसको पहुंचने के लिए। तो ये सब चीज़ें आप डिसाइड करते हो ना। आप चाहो तो वॉक करके भी आ सकते हो, twelve hundred to fourteen hundred kilometre का डिस्टेंस होगा, वॉक करके आ जाओ, हो सकता है एक आध साल में पहुंच जाओगे, या फिर फ्लाइट पकड़ लो, पैसा अगर आपके पास है तो। तो वो ये जर्नी हम समझेंगे कि ये जो हम बात कर रहे हैं एक सक्सेसफुल होने की, अब वो सक्सेसफुल का डेफिनेशन किसी के लिए होता है लाख रुपए कमाना बहुत अच्छा सक्सेसफुल हो, कोई बोले कि नहीं भाई मैं तो हज़ार करोड़ रुपए कमाने के बाद सक्सेसफुल नहीं समझता अपने आप को, तो वो अलग डेफिनेशन है, उस पर मैं नहीं घुसना चाहता। बट मैं बात करता हूँ सक्सेस की। हम लोग यहाँ पे इसको, इसको हम लोग क्लासीफाई नहीं कर रहे हैं कि कितना करोड़ रुपए होना सक्सेस होता है या कितना अरब होता है। कई लोग के लिए हैप्पीनेस इज सक्सेस. आप सब में से अगर मान लीजिए कोई, कोई जैसे मुझे आज की डेट में खुशी मिल रही है कि मैं और लोगों को जो मेरे पास नॉलेज है मैं दे सकूं, मुझे उसमें खुशी है। और भगवान की दया से सक्सेस का जो पैरामीटर है वो भी ठीक ठाक है अपने केस में, जो मैं बोलना नहीं चाहता, बट वो भी है। तो ये दोनों तरीके से ये इस कोर्स को करने के बाद जो है आपका रिवॉर्ड जो मिलेगा वो सक्सेस रहेगा। आपने पैसे को अगर सही तरीके से डिसिप्लिन फॉलो कर रहे हो तो आप अपने पैसे को सही से रोटेट कर पाओगे, सही से इन्वेस्ट कर पाओगे, आप समझ पाओगे कि एसेट वर्सेस लाइबिलिटी में डिफरेंस क्या है, उन सब चीज़ों को।
ठीक है। फिर क्वालिटी ऑफ सक्सेसफुल इन्वेस्टर, क्या क्वालिटी होती है? सचिन आज की डेट में सचिन क्यों है, द सचिन, जिनको हम सब लोग भगवान भी बोलते हैं क्रिकेट का, वैसे क्यों है आज? ये ये क्वालिटी जो है, क्वालिटी ऑफ सक्सेसफुल इन्वेस्टर में हमने पांच चीज़ें मेंशन की हैं। हमारा शरीर जो है वो पांच धातुओं से बना हुआ है, पंच धातुओं से बना हुआ है। क्या क्या है वो? वो है वायु, अग्नि, जल, आकाश और पृथ्वी। इन पांच तत्वों से मिलके हमारा शरीर बना है। उसी तरीके से दोस्तों मैंने पांच चीज़ें डाल के एक सक्सेसफुल इन्वेस्टर की जर्नी बनाई है। अगर ये पांच चीज़ें आप करते हो, ये पांच धातुओं को अपने अंदर लेके आते हो आप, तो आपको सक्सेसफुल होने से कोई रोक नहीं सकता। बिलीव मी। वो पांच चीज़ें क्या हैं जो इस कोर्स में आप देखोगे? मनी मैनेजमेंट, साइकोलॉजी कैसी है, साइकोलॉजी आपकी कैसी है, ठीक है। तीसरा है आपका फंडामेंटल एनालिसिस, फिर है टेक्निकल एनालिसिस, और फिर सबसे इंपॉर्टेंट वन टू थ्री फोर, और सबसे इंपॉर्टेंट क्या है? डिसिप्लिन। डिसिप्लिन इन सब चीज़ों को कंट्रोल करेगा। आप मनी मैनेजमेंट कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो, जो जो पैरामीटर हमने देखा है उसको डिसिप्लिन से कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो, वो है। साइकोलॉजी अपनी कंट्रोल करने का पैरामीटर हम देखेंगे कैसे कंट्रोल करनी चाहिए। फंडामेंटल एनालिसिस जो हमने समझी है कैसे करते हैं, आपका कॉलेज का एग्जाम्पल मैंने दिया अभी, उस तरीके से फंडामेंटल एनालिसिस हम समझेंगे। फिर टेक्निकल एनालिसिस जो राम और हरि का एग्जाम्पल मैंने दिया था, उस तरीके से हम समझेंगे टेक्निकल एनालिसिस के बारे में, ठीक है। तो ये पांच तत्व जो हैं वो सचिन जी ने, जो हम सचिन की बात कर रहे थे और मैं रुक गया था वहाँ पे भी, सचिन आज की डेट में सचिन क्यों है, क्यों उनको हम लोग भगवान बोलते हैं, क्यों? क्योंकि आज की डेट में जो वो बने, जिस तरीके से उन्होंने खेला, जिस तरीके से वो बैटिंग करते थे, एक अठारह सत्रह साल का लड़का आया और वेस्ट इंडीज़ जैसी टीम के बॉलर्स को उसने टैकल किया, कैसे कर लिया उसने? क्योंकि उसके पीछे उसका हार्ड वर्क था, उसकी प्रैक्टिस थी, उसने समझा कि बॉल को कैसे टैकल करना है, कौन सी बॉल को कैसे कब किस तरीके से झेलना है, जहाँ बिना हेलमेट की उस समय खेलते थे लोग, एक बॉल भी वो सात फुट वाले बॉलर्स की लग जाए ना तो बंदे को कुछ भी हो सकता था। उस इन्वायरमेंट में उस बंदे ने कितनी प्रैक्टिस की होगी, कितने सालों की मेहनत है वहाँ पीछे, उस चीज़ को आप देखिए। सक्सेस के पीछे ये जो मैंने यहाँ पे लिखा था कुछ देर पहले, सक्सेस, वो क्या है, अल्टीमेट रिजल्ट है वो।
उसके पीछे क्या है? हार्ड वर्क, डिसिप्लिन। डिसिप्लिन जो है वो की है। जो चीज़ भी आपने सीखी, अगर आपने सपोज करिए ट्वेल्थ में सीखा, आपका नाइन्टी परसेंट नंबर आया, कुछ आपने प्रॉपर काम किया होगा ना, कुछ आप अलग करते होगे लोगों से, सिक्सटी परसेंट जिसका नंबर आया और आपका नाइन्टी परसेंट आया तो क्यों आया? कुछ तो अलग कर रहे होगे आप। वो अलग अगर आप जो आज कर रहे हो उसको अगर आप अपनी लाइफ स्टाइल से हटा दोगे तो I am sure sixty भी नहीं, आप उसके भी नीचे चले जाओगे। तो ये डिफरेंस है। तो ये हम लोग सीखेंगे इस कोर्स में। फिर टेक्निकल एनालिसिस पे मैं थोड़ा ज़्यादा ध्यान दूंगा और एक समझेंगे कि कॉमन मिस्टेक्स अभी क्या होती हैं मार्केट के अंदर, क्या-क्या कॉमन मिस्टेक्स हो रही हैं, किस वजह से 95% लोग अपने पैसे को गंवा रहे हैं, ठीक है, वो भी समझेंगे हम लोग। और फिर लास्ट में सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ होगी इन सब के बाद, जो कि प्रैक्टिस समरी। हम लोग इसमें क्या करेंगे, एक महीने का मैं एक टूल आपको बताऊंगा जहां पे आप मॉक इन्वेस्टिंग कर सकते हो। मॉक इन्वेस्टिंग क्या होती है कि आप जैसे पेपर इन्वेस्टिंग होती है, आपको मैं एक मनी एलोकेट करूंगा, सपोज करिए टेन लाख रुपीस, ये वर्चुअल रहेगा। आप एक्चुअली में एज अ पेपर जो होता है ना, आप लिख के करोगे अपने ऊपर। आपको एक प्रैक्टिस के नाम पे मैं क्या करूंगा, जैसे आपके डिसिप्लिन में वो चीज़ आई कि नहीं आई, उस चीज़ को फॉलो करने के लिए, क्योंकि ऐसा नहीं कि कोर्स ख़त्म, आप अपने रास्ते जाओ, मैं अपने रास्ते आता हूँ, और मेरे को क्या है, मैं तो आगे बढ़ जाऊँगा और लोग मिल जाएंगे। गलत चीज़ें अगर आप सीख गए, आप अपने डिसिप्लिन में उन चीज़ों को लेके नहीं आए, तो फिर सीखने का फ़ायदा नहीं। आप आईआईटी आईआईएम के बंदे भी आज की डेट में घूम रहे हैं। क्यों घूम रहे हैं? क्योंकि उनको जो डिसिप्लिन आईआईटी और आईआईएम ने सिखाया था वो भूल चुके हैं उसको। तो हमें उस डिसिप्लिन को भूलना नहीं है, ठीक है। तो प्रैक्टिस करेंगे हम लोग एक मॉक तरीके से, वर्चुअल या पेपर इन्वेस्टिंग करेंगे, जहाँ पे आप इन सब टूल्स को यूज़ करते हुए, ये वाले टूल्स को, क्वालिटी ऑफ सक्सेसफुल इन्वेस्टर वाले टूल्स को यूज़ करते हुए आप वहाँ पे पेपर इन्वेस्टिंग करोगे, जहाँ पे आप खुद स्टॉक सिलेक्शन करोगे। ऑफ कोर्स हम लोग लाइव सेशन में उन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे कि कैसे आप कहाँ प्रॉब्लम फेस कर रहे हो, अगर कोई आपके क्वेश्चंस हैं तो वो सब हम टैकल करेंगे। लेकिन आपकी इस प्रैक्टिस में लेके आएंगे चीज़ों को, ताकि आप वो चीज़ शुरू करो, इन्वेस्टिंग करना, पेपर इन्वेस्टिंग, और किस तरीके से कर रहे हो आप, कहीं कुछ गलती कर रहे हो, आपको पूरा पोर्टफोलियो बनाना है अलग-अलग सेक्टर के, जैसे आप शेयर में इन्वेस्टिंग सपोज कर रहे हो स्टार्टिंग में, तो शेयर में इन्वेस्टिंग के लिए आप एक शेयर में नहीं डालोगे पैसा। आप क्या करोगे, पहले फंडामेंटल एनालिसिस और टेक्निकल एनालिसिस के थ्रू आप ये देखोगे कौन से सेक्टर में डालना है। जैसे शेयरों में भी क्या होता है, फार्मा सेक्टर होता है, IT sector होता है, बैंकिंग सेक्टर होता है, रियल एस्टेट होता है, रियलिटी होता है, ठीक है, एफएमसीजी होता है, स्टील होता है, मेटल जिसको बोलते हैं। इन सब सेक्टरों के एक एक शेयर जो अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं उनको लेके एक पोर्टफोलियो बनाएंगे हम लोग।
ठीक है? उस पोर्टफोलियो को हम लोग बैलेंस करेंगे कि मान लीजिए अगर वो हमने ले लिया, सपोज हमने दस शेयर खरीद लिए इन सब बड़ी कंपनी सेक्टर के, और कोरोना ऐसा कोई इवेंट आए, जो अभी कोरोना आया था, मार्च में मार्केट गिरी थी, तो हम ऐसा क्या करें कि कोरोना जैसी चीज़ें भी फिर से आएँ तो हम अपने पोर्टफोलियो को बचा पाएँ। उस केस में हेजिंग होती है, वो हम सीखेंगे इस कोर्स के अंदर, उसकी प्रैक्टिस करेंगे। फिर उसके बाद कुछ और इंस्ट्रूमेंट होते हैं, जैसे डेरिवेटिव्स होता है। आपका शेयर खरीदते हो तो अगर शेयर ऊपर जाता है तो profit होता है, लेकिन अगर मान लीजिए शेयर नीचे गिर रहा हो तो तो आप डेरिवेटिव्स में एक पुट होता है, कॉल और पुट बोलते हैं। पुट अगर आप खरीद लेते हो, उसके बदले में हेज कर लेते हो, वो अपने शेयर खरीदा रिलायंस का, उसको हमने खरीदा छब्बीस सौ रुपये में, अभी वो ऊपर जाएगा छब्बीस सौ दस के ऊपर जा रहा है तो आपको profit हो रहा है, बट नीचे गिरेगा तो लॉस होगा। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे उसका, उसके अगेंस्ट में एक हेज कर लेंगे। या तो हेजिंग गोल्ड से हो सकती है, या डेरिवेटिव में फ्यूचर से हो सकती है, या आप पुट से हेजिंग कर सकते हो, वो सब भी हम सीखेंगे। तो आप हेजिंग करना भी सीख जाओगे। जैसे मैं बोल रहा हूँ कि आप इस कोर्स के बाद एक म्यूचुअल फंड मैनेजर जो होता है उसकी तरह से आप सोचना सीखोगे। तो एक तरीके से हम लोग यहाँ पे एक्सरसाइज करेंगे एक महीने की, ताकि आपको डिसिप्लिन जो है आपकी आदत बन जाए, आप उस चीज़ को करना शुरू कर दो, ठीक है। तो ये हम लोग इस कोर्स के अंदर करेंगे। एक महीने में पूरा हम लोग इस जो भी चीज़ें सीखेंगे उसको एकदम अपनी प्रैक्टिस में ले आएंगे। और मेरा ये दावा है कि अगर आप ये कोर्स ईमानदारी से करते हो तो मैं आपको प्रो इन्वेस्टर बना के छोड़ूंगा। तो ये सब बेनिफिट है इस कोर्स के। तो with this note I think enough मैंने बता दिया इसके बारे में। कुछ भी अगर बाकी क्वेरीज आपको लगती हैं तो आप feel free to get back. आइए इस कोर्स में साथ चलते हैं, एक जर्नी स्टार्ट करते हैं प्रो इन्वेस्टिंग की तरफ, और चीज़ें जो कि सीखने वाली हैं उनको एक तरीके से, सिंपल तरीके से, बेसिक तरीके से सीखते हैं, कॉम्प्लिकेट बिना किए हुए। तो कम ज्वाइन अस, बाकी मिलते हैं सेशन में। With this note I will take your leave. Good bye.